Hello Friends, Welcome to our YouTube Channel Life X आप सभी का हमारे YouTube Channel Life X पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel Life X को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लिजे और हमारे चैनल पर अविलेवल बैल आइकन को इनेबल जरूर कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं आज हम लाइफ एक्स में आपके लिए लेकर रहे हैं एक ऐसी महत्यपूर्ण जानकारी जिसके बारे में जानकर आप लोग चोंक जाएंगे और ये जानकारी आपके लिए काफी फाइदेमन भी साबित हो सकती है जी हाँ दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं हरी मिर्च खाने के कुछ चोकाने वाले फाइदे अगर आप भी हरी मिर्च खाने के शुकीन है तो ये वीडियो खासकर आपके लिए ही है तो चले दोस्तों इसके बारे में विस्तार पूर्बग बात करते हैं दोस्तों कई लोगों को तीखा खाना बेहत पसंद होता है तो कुछ लोग तीखे से परहेज करते हैं मिर्च बले ही तीखा हो लेकिन इसके फाइदे बहुत सारे होते हैं इतना ही नहीं छोटी सी दिखने वाली मिर्च ना सिर्फ आपकी सेथ के लिए फाइदे मन्द है बलकि कई सारी बिमारियों से शरीर को बचाती भी है अगर आप खाने के साथ ताजी और हरी मिर्च का सेवन करते हैं तो यह विटामिन C परदान करती है इसलिए अकसर आपने देखा होगा कि कई लोग खाने के वक्त सलात के साथ मिर्च खाना पसंद करते हैं यदि आप मिर्च नहीं खाते हैं तो धीरे धीरे इसकी आदर डालनी चाहिए क्योंकि यह आपकी सेथ के लिए बेहत पाइदिमन्द है तो आएए दोस्तों जानते हैं कि आखिर मिर्च का और किन तरह से प्रयोग करने से हमें फाइदा मिल सकता है मिर्च खाने के फाइदे इस परकार से हैं मोटापा कम करने में फाइदेमन्द दोस्तों हरीमेच सबजी में डालकर खाने से ज्यादा बोजन के साथ खाने में फाइदेमंद होती है इसका नियमित प्रयोग करने पर आपका मुटापा कम होता है क्यूंकि इसमें मिलने वाले एंटियोक्सिडेंट्स मुटापे को कंट्रोल करते हैं और चर्बी बनने से रोकते हैं इसलिए आप खाने के साथ हरीमेच खाने की आदत जरूर डालें कैंसर की रोक थाम करने में फाइदेमंद दोस्तों हरीमेच की डंडियां तोड़ देने से वे कई दिनों तक खराब नहीं होती है मिर्च में एंटियोक्सिडेंट्स नामक कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कैंसर की रोक थाम करते हैं मिर्च में विटामिन सी भी होता है एक ताजी हरी मिर्च एक नारंगी के बराबर होती है इसलिए हमें खाने के साथ इसका रोज़ाना सेवन करना चाहिए और ऐसा करके आप कैंसर जैसी घंबीर बिमारी से बच सकते है मलेरिया में बेहत फाइदेमंद यदि आपको मलेरिया का बुखार हो गया है तो हरी मिर्च आपके लिए बेहत फाइदेमंद हो सकती है इस दोरान आपको मिर्च को खाना नहीं है बलकि एक हरी मिर्च के बीच निकाल कर दो घंटे तक अंगुठे में बांध ले इस तरह दो तीन बार बांधने से मलेरिया का बुखार आना बंद हो जाएगा हाला कि दोस्तों यह तरीका ज्यादतर लोगों के लिए कारगर साबित हुआ है यदि इस से कोई फाइदा ना हो तो सीधे डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए जलने पर मिर्च का ऐसे करें यूस दोस्तों आप भले ही यह सुनकर बेहत चोंग जाएं कि जलने पर मिर्च का इस्तेमाल कौन करता है लेकिन कुछ आयरुवेदिक वैदियों के मताबिक यह बलकु सही है क्योंकि मिर्च में ऐसे कई गुण होते हैं जिसका हमें पता नहीं होता हरी मिर्च पानी डाल कर पीस का लेप बना ले और यदि जले हुए हिस्से पर इसका लेप लगाएंगे तो लाब होगा क्योंकि इसमें मुझूद एंटियोक्सिडेंट्स चलन को कम करता है और फफोले पढ़ने से रोक थाम करता है मूर को बनाती है खुशनुमा दोस्तों यदि आप डिप्रेशन में है या फिर अपसेट मूर में है तो ऐसे में मिर्च आपका मूर सही करने में साइक होती है भले ही आप इसे मजाक में ले रहे हो लेकिन यह बिलकुछ सच है क्योंकि हरी मिर्च को मूर बूस्टर के रूप में भी जाना जाता है यह मस्तिश्क में एंडोफरिंड का संचार करती है जिससे हमारा मोर काफी हद तक खुशनमा रहने में मदद मिलती है तो दोस्तों यह हरी मिर्च के बारे में कुछ ऐसी विशेश बाते जिनसे आप अभी तक अंजान होंगे यह छोटी सी दिखने वाली हरी मिर्च कई सारे फाइदों का भंडार है तो दोस्तों यह है हमारा आज का खास टॉपिक जिसमें हमने आपको बताई हरी मिर्च के बारे में कुछ मेहतरपुन बाते और इससे होने वाले अद्बुत फाइदे दोस्तों अगर आप भी हरी मिर्च के इन फाइदों से अभी तक अंजान है और अपनी सबंदित परिशानियों से चुटकारा पाना चाहते हैं तो अब आपको और परिशान होने की कोई अविशक्ता नहीं है क्योंकि इस वीडियों में बताईगे ये जानकारी आपके लिए काफी फाइदेमन साबित होगी तोहंत में दोस्तों हम आपको यही सला देंगे कि आप भी हरी मिर्च का खाने में सेवन करने की बजाए इसका खाने के साथ सेवन करें और इससे होने वाले फाइदों का भरपूर लाब उठाएं और खुद को स्वस्त और तंदरुस्त बनाए रखें उमीद है आपको यह जानकारी पसंदाई होगी दोस्तों आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको हमारी यह वीडियो फाइदमन लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेर किसी की जिन्दगी संबार सकता है लाइक एंड कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग